दोस्तों मैं आल्रेडी इस चैनल पर काफी समय पहले कलेडियम वीडियो डाल चुका हूँ लेकिन आज भी हर रोज कलेडियम से संबंदित कई सारे सवाल आप लोगों के द्वारा पूछे जाते हैं इसलिए लगा कि अब सही समय आगया है कलेडियम 2.0 रिलोड वीडियो को अपलोड करने का उमीद करता हूँ कि इस वीडियो के मादियम से मैं आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर कर पाऊंगा जिस तरह से आपने पुरानी कलेडियम वीडियो को प्यार दिया था उमीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को भी धेर सरा प्यार देंगे जिन लोगों ने अभी तक पहली कलैडियम वीडियो को नहीं देखा तो वो इस वीडियो को देखने के बाद पुरानी वाली कलैडियम वीडियो को भी जरूर देखें उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा जहां से आप उसको देख सकते हैं के All को सिलेक्ट कर लें ताकि जब भी मैं कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं केलेडियम का पूरा नाम केलेडियम सेग्वीनम है और ये प्लांट किंग्डम की मैडिसन है इसे अमेरिकन एरम भी कहते हैं पहले जानते हैं कि केलेडियम मानव शरीन में कहां कहां पर कारे करती है यानि Action of केलेडियम सेग्वीनम कैलाडियम मुखेता इस्त्रियों एवं पूर्षों के जनाइटल ओर्गन्स यानि जननेंद्री अंगों पर कारे करती है लेकिन ये इस्त्रियों की तुलना में पूर्षों में ज़ादा लाबदायक है अब जानते हैं कैलाडियम के रोगी की मानसिक्ता के बारे में कैलाडियम मुखे रूप से युवा पीडी के लिए अमरिस समान है खास तोर पर उन युवाओं के लिए जो जवानी में गलत आतों में पढ़कर अपना रास्ता भटक बैठते हैं रोगी हर समय महिलाओं के बारे में सोचता रहता है धुमरपान तंबाकू का सेवन करता है जिसके चलते वे अपना मन और तन दोनों ही नश्ट कर बैठता है कैलाडियम रोगी बहुत ही लापरवा एवं भुलकड किसम का होता है रोगी की नेचर प्रवर्ती बड़ी ही निराली होती है रोगी कोई भी काम को कंसेंट्रेशन यानि एकागरता से नहीं कर पाता है रोगी इस कदर का भुलकड होता है कि उसे उसी दिन गटित कोई गटना तक भूल जाता है रोगी बैठे हुए यही सोचता रहता कि कोई गटना हुई थी या नहीं लेकिन जब तक वे खुद उस जगा पर जाकर देख नहीं लेता, तब तक वे विश्वास नहीं करता है, लेकिन दोबारा से थोड़ी देर के बाद उसे संदे होने लगता है कि क्या कोई गटना हुई थी, यहां तक ही रोगी दुकान से सामान खरीद कर दुकान पर ही सामान क को भूल कर आ जाता है, आप जानते कि कलेडियम किन-किन रोगलक्षनों के होने पर उप्योग की जाने वाली मैडिसन है, कलेडियम रोगी की आँखों में भारीपन होता है, रोगी के माथे में दर्द होने के साथ कंधे में भी दर्द होती है, रोगी जरा सभी शोर सहन नह से होते हैं ऐसे में कलेडियम को उपयोग करने से रोगी को आराम मिलता है कलेडियम रोगी को जब रात के समय नीद आने लगती है तब मेल और गन में कड़ापन आने लगता है लेकिन जैसे ही नीद तूटती है तो कड़ापन भी चला जाता है बीना किसी तरह के कामो तेजक स प्रस्थिती में कलाडियम को प्योग करना चाहिए। प्रस्थिती में कलाडियम को प्योग करने से बढ़िया परिनाम मिलते हैं। यानि गरब धारन के समय प्रजनन अंग में बहुत ही जादा खुजली होती है। जिसे प्रूराइटस कहते हैं। रात के समय रोगनी को गरब में इंठन शुदा दर्द होती है। जिसके चलते रोगनी सो नहीं पाती है और कर रहती है। ऐसे में केलेडियम लाबदाएक मेडिसन रहती है। इसको जरूर उप्योग करना चाहिए। केलेडियम रोगी को गले में कंस्ट्रिक्शन यानि संकूचन होती है। रोगी को सांस लेने में कठिनाई आती है। रोगी बार बार खांस कर बलगम को बाहर निकालने का प्रियास करता है लेकिन बलगम असानी से निकलती नहीं है खास तोर पर ऐसा धुमरपान कमबाकू के सेवन की वज़त से होता है बलगम निकलने पर अस्थमा का खींचाव कम हो जाता है ऐसे में कलैडियम को प्योग करने से अच्छे परिणा मिलते हैं कैलेडियम रोगी का पसीना मीठा होता है जो मक्यों को अपनी और अट्रेक्ट यानि अकरशित करता है मक्यों के काटने पर जलन एवं बहुत जादा खुजली होती है ऐसे में कैलेडियम को उपयोग करने से रोगी को रहत मिलती है दोस्तों के मिलने पर आप शुरुआत कलेडियम 30 से करें 2-3 ड्रॉप्स को सीधे जीप पर डालें या फिर एक चमच पानी में डालकर पी लें या फिर 30-40 सैस की गलोबियूल में कलेडियम 30 को डालकर 3-4 गलोबियूल को मुँ में रखके चूस लें ऐसा आपको दिन में 3 बार दोहर जब आपको लगबग 70-80% तक आराम आ जाए तब आप कैलेडियम 200 को प्योग में लाएं कैलेडियम 200 के 2-3 ड्रॉप्स को सीधे जीप पर डालने या फिर एक चमच पानी में डालकर पी लें या फिर 30-40 साइस की गलोबियूल्स में कैलेडियम 200 को डालकर 3-4 गलोबियूल्स को मूँ में रखके चूस लें ऐसा आपको दिन में केवल एक ही बार दोराना है जब तक आप ठीक नहीं हो जाते अब चलते हैं ऐसे सवालों की और जो आपके द्वारा बार बार पूछे जाते हैं ऐसा कई लोगों का सवाल आता है कि क्या वे शुरुवात में ही कैलेडियम 200 को अपयोग कर सकते हैं तो मेरा यही उत्तरेगा कि आप ठीकमेंट की शुरुवात कैलेडियम 30 से करें बजाए कैलेडियम 200 के कैलेडियम 200 को लंबे समय तक अपयोग ना करें दूसरा पूछे जाने वाला सवाल है कि कैलेडियम कहां से मिलेगी दोस्तों कैलेडियम आपको किसी भी होमेपैथिक क्लेनिक से या फिर फार्मेसी से मिलेगी आप इसको ऑनलाइन भी ले सकते हैं इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहां से इसको ले सकते हैं तीसरा और आखरी पूछे जाने वाला सवाल है कि कलेडियम का प्राइस कितना है दोस्तों कलेडियम का प्राइस कंपनी टो कंपनी वेरी करता है इंडियन प्राइस कम रहता है और जर्मन मेडिसन का प्राइस जादा रहता है इसका प्राइस लगभग 85 रुपीज से शुरू होकर 125 रुपीज तक जाता है उमीद करता हूं कि आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे दोस्तों जैसे कलाडियम को लेकर आपके द्वारा कई सवाल पूछे जाते हैं वैसे ही सेलेनियम और एगनस केस्टस को लेकर भी कई सवाल पूछे जाते हैं अगर आपको इन में से किसी का वीडियो या फिर पुरानी वीडियो का कोई सेकिंड पार्ट चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताएं मैं उसको बनाने का जल्दी ही प्रियास करूँगा आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक और शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं ने टॉपिक और ने वीडियो के साथ तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैपी